हाँ जी बेटा, अब हम बात करते हैं हमारी नेक्स्ट ग्लैंड के बारे में जिसका नाम है थायराइड। देखो इस बुक में जो THYROID GLAND है इसको सबसे ऊपर इसलिए लिख रखा है क्योंकि THYROID जो रहती है वो लार्जेस्ट एंडोक्राइन ग्लैंड होती है। क्लियर? जब इसके ओरिजिन की हम बात करेंगे तो ये कौन सी जर्म लेयर से बनती है? एंडोडर्म से। अभी तक हमने जो तीन ग्लैंड्स पढ़ी वो सारी की सारी कहाँ से ओरिजिनेट हुई थी? एक्टोडर्म से। लेकिन जब THYROID की बात करेंगे बेटा, ये कहाँ से बनती है? बच्चे की एंडोडर्म से बनती है। पिट्यूटरी होती है सबसे छोटी स्मॉलेस्ट एंडोक्राइन ग्लैंड, और जो THYROID होती है वो होती है largest endocrine gland which is present anterior to, to thyroid cartilage of the larynx. THYROID GLAND जो हमारी होती है, ठीक है, THYROID लैरिंग्स जो साउंड बॉक्स होता है उसके साइड में ये प्रेजेंट होती है। अब जब THYROID GLAND की हम बात करते हैं बेटा, ये क्या होती है? एक बाइलोब्ड ऑर्गन। बाइलोब्ड ऑर्गन का मतलब है कि सेरिब्रल हेमिस्फीयर की तरह ये दो हिस्सों के अंदर क्या हो रखी है? टूट रखी है। इतनी चीज क्लियर हो गई, क्या होती है, कहाँ पर प्रेजेंट होती है, और इसके अलावा ये जो ग्लैंड होती है ये कैसे होती है? एक बाइलोब्ड ऑर्गन। इससे ज़्यादा हम लोगों को नहीं करना, क्यों? क्योंकि हमें सिर्फ उसके हार्मोन से मतलब है। अब देखो, it is the only gland that store hormone in large quantity for about two month. ये अकेली एक ऐसी ग्लैंड है पूरी बॉडी में, बाकी की ग्लैंड तो क्या करती है, जैसे ज़रूरत पड़ी तब हार्मोन्स को रिलीज करती है, लेकिन ये एक अकेली ऐसी ग्लैंड है जो कि दो महीने तक लगभग अपने जो हार्मोन्स हैं उनको क्या कर सकती है, स्टोर कर सकती है। ठीक है, तो जो THYROID GLAND होती है बेटा, कई बुक में दो मिलेंगे, एक मिलेगा, तीन मिलेगा। THYROID GLAND एक्चुअल में तीन हार्मोन्स को रिलीज करती है। ठीक है, THYROID GLAND के जो हार्मोन्स हैं वो कितने हैं? तीन। देखो ये रही THYROID GLAND, अगर आपको शो होने की लग रही है। हाइपोथैलेमस, पिट्यूटरी और पीनियल हम कर चुके, अब हम कर रहे हैं इस THYROID की बात। ये देखो ये THYROID, फिर पैराथायरॉइड के बारे में करेंगे, है ना, फिर जस्ट इसके नीचे थाइमस होता है, फिर ये हमारा हार्ट आ गया, स्टमक, फिर देखो ये किडनी के ऊपर एड्रिनल ग्लैंड, स्टमक के नीचे ही तो रहती है ना ये वाली किडनी। ठीक है, पैनक्रियाज के बारे में पढ़ेंगे। हालाँकि स्मॉल इंटेस्टाइन भी कुछ हार्मोन्स रिलीज करती है, लेकिन वो हमें नहीं करना। फिर हम ओवरी और टेस्टिज के बारे में पढ़ेंगे। ठीक है, चलो, तो जो THYROID GLAND होती है वो तीन हार्मोन्स को रिलीज करती है जिनका नाम है थायरोक्सिन, क्या नाम है बेटा इसके सबसे पहले और सबसे मेन हार्मोन का? थायरोक्सिन या टी फोर। फोर के लिए हम क्या यूज करते हैं? टेट्रा। ठीक है, कई बुक ये लिख देती है कि थायरोक्सिन और कैल्सिटोनिन दो रिलीज करती है, कई लिखती हैं कि ये तीन, इनको अलग अलग कर देती है। तो थायरोक्सिन को बोलते हैं टेट्रा आयोडोथायरोनिन, थायरोक्सिन की टेट्राफॉर्म। ठीक है, एक होती है थायरोक्सिन की ही ट्राईफॉर्म, ट्राई आयोडोथायरोनिन, टी फोर और टी थ्री, और इसके अलावा एक रिलीज करती है कैल्सीटोनिन। थायरो वर्ड इसलिए लिख दिया ताकि आपको याद रह जाए, समझ में आ जाए कि कैल्शियम से रिलेटेड जो हार्मोन है वो कौन रिलीज करने के लग रही है, हमारी THYROID रिलीज करने के लग रही है। ठीक है, तीन हार्मोन, थायरोक्सिन जिसको टेट्राआयोडोथायरोनिन बोलते हैं, ट्राईआयोडोथायरोनिन होता है और कैल्सीटोनिन। ये THYROID GLAND अपने इन तीनों हार्मोन को कब रिलीज करती है बेटा? जब इसके पास स्टिमुलस आता है THYROID STIMULATING HORMONE, है ना, T S H which is released by anterior lobe of the pituitary. Pituitary gland के जो एंटीरियर लोब होता है, जब वो टी एस एच को रिलीज करता है उस टाइम पे THYROID क्या करती है, अपने हार्मोन्स को रिलीज करना शुरू कर देती है। ठीक है, तो अब हम सबसे पहले बात करेंगे थायरोक्सिन हार्मोन, जिसकी दो फॉर्म है, टी फोर टेट्राआयोडोथायरोनिन और ट्राईआयोडोथायरोनिन। देखो सिर्फ इनमें आयोडीन एटम्स का फर्क है, एक के पास चार आयोडीन के एटम है और एक के पास कितने हैं बेटा, तीन। टी थ्री, ध्यान से सुना, टी थ्री निकलता कम है, अमाउंट इसकी काफ़ी कम होती है, लेकिन इसका फंक्शन टी फोर से ज़्यादा होता है। वही बात है कि दो बच्चे हैं सेम सेक्शन में, सेम क्लास में, सेम पेरेंट के, मान लो दोनों ही भाई हैं, दोनों बहन हैं, लेकिन जब उनके अंदर दिन रात का फर्क होए, दिन रात का फर्क होने का मतलब एक बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट है और एक बहुत ज़्यादा शरारती है। तो वही केस इस टी थ्री और टी फोर के साथ है कि टी थ्री अमाउंट में तो कम रिलीज होता है, but it is more active and more potent than T four. More active मतलब उससे ज़्यादा काम करता है, और पोटेंसी जो इसकी एबिलिटी होती है वो भी क्या होती है, टी थ्री से ज़्यादा होती है। टी फोर के पास तो कोई सोल्यूशन होता ही नहीं है, वो तो मजबूरी में आके अपने आप को टी थ्री के अंदर ही क्या कर लेता है, चेंज कर लेता है। तो जो इनके जो फंक्शन होते हैं दोनों के ही, टी थ्री और टी फोर के, वो सेम होते हैं, सिर्फ वो नाम आप लोगों को पता रहे, इस चीज़ में कंफ्यूज ना हो, इसलिए इन्होंने क्या कर रखा है, इसको अलग-अलग लिख रखा है।
ठीक है, जब हम बात करेंगे बेटा कि जो टी थ्री और टी फोर रहता है वो क्या क्या काम करता है, ठीक है, इनका सबसे पहला फंक्शन होता है मेटाबॉलिक रेट को रेगुलेट करना। हमारी बॉडी के अंदर जो केमिकल रिएक्शंस होती हैं वो होती है मेटाबॉलिक रिएक्शन। ठीक है, मेटाबॉलिज्म बॉडी के इंटरनल जो हो रही है, तो मेटाबॉलिक रिएक्शन की चीज़ों को जो कंट्रोल करता है उसको हम क्या बोलते हैं, मेटाबॉलिक रेट। तो जो मेटाबॉलिक रेट को कंट्रोल करे that means B M R, हम सब जानते हैं हमारे बेसल मेटाबॉलिक रेट के बारे में। तो थायरोक्सिन हार्मोन यानी कि टी फोर और टी थ्री का सबसे पहला काम क्या हुआ, it regulate the B M R. Clear. दूसरा काम होता है बेटा ये प्रोटीन की सिंथेसिस को स्टिमुलेट। स्टिमुलेट करना और करना अलग-अलग होते हैं। स्टिमुलेट करने का मतलब है प्रोटीन तो बन रही है लेकिन उसकी स्पीड को क्या करता है और इंक्रीज कर देता है, जिसकी वजह से जो बॉडी टिश्यूज रहते हैं उनकी ग्रोथ अच्छे से हो पाती है। थर्ड फंक्शन है it regulate development of mental faculties. Iodine है तो ऑब्वियस सी बात है दिमाग के लिए अच्छी होगी, है ना, और अगर दिमाग के लिए अच्छी है that means वो हमारी मेंटल एबिलिटी, मेंटल ब्रेन की जितनी भी चीज़ें रहती हैं उनको क्या करता है, कंट्रोल करती है, रेगुलेट करती है, ठीक है।